इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Dibru Saikhowa National Park के बारे में। हम लोग जानेंगे कि उसका क्या क्या खासियत है, वो कहाँ पर लोकेटेड है और उसका कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह क्या क्या है और वहाँ पर कैसा जानवर वगैरह मिलता है। तो डिब्रू सैखोवा का अगर लोकेशन के बारे में बात करें तो ये है आपका आसाम का मैप। अगर कोई भी मैप से फैमिलियर हो तो उसको पता हो। और असम के एकदम नॉर्थ ईस्ट साइड में आपको दिखेगा डिब्रू सैखोवा, ब्रह्मपुत्र नदी के बगल में। तो अभी डिब्रू सैखोवा जो है वो तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट असम में बेस्ड है और इसको biosphere reserve का दर्जा मिल गया था 1997 में। ठीक है, ये biosphere reserve है 1997 से। इसके पास लगभग 765 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया है और जिसमें से कि कोर एरिया जहाँ पर कोई एक्टिविटीज़ नहीं होता है, बस रिसर्च वगैरह होता है और जानवर को रखा जाता है, वो लगभग 350 किलोमीटर का है। और बफर जोन 425 किलोमीटर का, जहाँ पर आदमी लोग रह सकता है वगैरह वगैरह। तो इसका लोकेशन के जैसे हम बताएं असम में है, तिनसुकिया इसका नियरेस्ट सिटी है। कोऑर्डिनेट्स तो आप लोग खुद अगर मैप वैप देखते हो तो पता कर लो। एरिया 3.5 किलोमीटर है, 350 स्क्वायर किलोमीटर है और 1999 को ये National Park बना। अब ये जो है वो National Park के बारे में अगर बात करें तो ये तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट से करीबन 12 किलोमीटर नॉर्थ में, मतलब ऊपर की ओर है और ये 118 मीटर सी लेवल से 118 मीटर ऊपर है। इसके अगल बगल में रिवर्स है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्रा और लोहित रिवर। नॉर्थ में रोहित रिवर है और डिब्रू रिवर जो है वो साउथ में, मतलब ऊपर से लोहित रिवर और नीचे से डिब्रू रिवर, और उसके बीच में बेस्ड है अपना Dibru Saikhowa National Park. 1986 का अगर बात करें तो यहाँ पर 650 किलोमीटर का जो एरिया था उसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। फिर 350 स्क्वायर किलोमीटर और जो एरिया है उसको भी फिर से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया गया। 1997 में डिब्रू सैखोवा को biosphere reserve का दर्जा मिल गया, जो कि मिला बना हुआ था 765 स्क्वायर किलोमीटर का, जो कि 350 स्क्वायर किलोमीटर जो ये वाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था इसको बना दिया गया कोर एरिया, जहाँ पर ज़्यादा नटखट इंसान ना कर सके। Flora का अगर बात करें यहाँ पर किस तरह का आपका पेड़ पौधा देखने को मिलता है, तो यहाँ पर फॉरेस्ट जो है वो सेमी एवरग्रीन है। मतलब एक होता है एवरग्रीन फॉरेस्ट, एक होता है सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट। वो साल के लगभग 10 महीने में हमेशा हरा रहता है। फिर डेसिडियस फॉरेस्ट का बात करें, जो अपना पत्ता को गर्मी आने पर या फिर जब बहुत ज़्यादा अनुकूल परिस्थिति नहीं रहता है तो वो अपना पत्ता को गिरा देता है, उसको बोलते हैं डेसिडियस फॉरेस्ट। लिटोरल और स्वैम्प फॉरेस्ट यहाँ पर पाया जाता है, जहाँ पर आपको पानी वगैरह दिखेगा वहाँ पर स्वैम्प फॉरेस्ट हो सकता है। फिर वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट भी हो सकता है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पानी हो रहा हो। ये जो फॉरेस्ट है इसको बोल सकते हैं हम लोग लिटोरल और स्वैम्प फॉरेस्ट। तो ऐसा फॉरेस्ट यहाँ पर देखने को मिलता है। National Park में लगभग 35.84%, मतलब लगभग लगभग 36% जो है वो मॉइस्ट मिक्स्ड फॉरेस्ट है, मतलब एवरग्रीन फॉरेस्ट हो गया, मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट हो गया, फिर आपका मॉइस्ट एवरग्रीन फॉरेस्ट हो गया, लिटोरल और स्वैम्प फॉरेस्ट हो गया, ये तरह का। और 10%, 9.5 से 10% जो है वो डिग्रेडेड फॉरेस्ट है, मतलब ऐसा फॉरेस्ट जिसको काट छाट कर दिया गया जो कि अच्छा स्थिति में नहीं है। और करीबन 21.5% जो एरिया है वो ग्रासलैंड है, मतलब वहाँ पर घास वगैरह देखने को मिलता है। बहुत सारा यहाँ पर ट्री स्पीसीज़ है, मतलब अलग अलग तरीके का, जैसे कि आपका मैंगो हो गया वो अलग स्पीसीज़ है, बेल हो गया वो अलग स्पीसीज़ है। तो इस तरह का अलग स्पीसीज़ आपका पेड़ का भी देखने को मिलता है। साइंटिफिक नेम कुछ कुछ का है, डेलेनिया इंडिका, बिस्कोफिया जवानिका, और जो है आप अपने से खुद से पढ़ लो, बस ये टाइम वेस्टिंग है और कुछ नहीं, ठीक है। तो इसलिए ये आपका इम्पॉर्टेंट बन जाता है। हालांकि ये उतना ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट है नहीं, बट ये आप जान सकते हो। और मैमल्स का अगर बात करें, मतलब जो कि बच्चा देता है, जो कि अंडा नहीं बल्कि बच्चा देता है, वो मैमल्स होते हैं। तो मैमल्स का अगर बात करें तो 36 अलग अलग स्पीसीज़ ऑफ मैमल देखने को मिलता है, जैसे कि हाथी हो गया आपका, फिर शेर हो गया, ये सब मैमल्स है ना। जिसमें से कि schedule 1 of wild life protection act 1972, इसके बारे में हम एक वीडियो बना के रखे हुए हैं। तो इसका स्केड्यूल 1 में जो जिसको सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलता है उसमें से 12 मैमल्स स्पीसीज़ का मैमल्स वो यहाँ पर देखने को मिलता है, पाया जाता है। जैसे कि बंगाल टाइगर हो गया, इंडियन लियोपर्ड हो गया, क्लाउडेड लियोपर्ड हो गया, जंगल कैट, स्लॉथ बियर, ढोले, स्मॉल इंडियन साइवेट, ये सब वगैरह यहाँ पर देखने को मिलता है। गंगेश डॉल्फिन, ये देखो ये है फेरल हॉर्स, ये फेरल हॉर्स का फोटो है। तो यहाँ पर जो है वो फेरल हॉर्स दुनिया में बहुत कम जगह है जहाँ पर फेरल हॉर्स मिलता है, और ये भी उसमें से एक आता है, मतलब रेयर स्पीसीज़ है और रेयर जगह पर ये देखने को मिलता है। ये जो हॉर्स है ये काफ़ी ज़्यादा रेयर है और काफ़ी कम जगह पर देखने को मिलता है। अगर रेप्टाइल्स का बात करें तो यहाँ पर दो अलग अलग तरीके का मॉनिटर लिजर्ड देखने को मिलता है, 8 अलग अलग तरीके का कछुआ देखने को मिलता है। और स्नेक का अगर बात करें तो स्नेक का 8 अलग अलग स्पीसीज़ यहाँ पर देखा गया है। अभी तक बस रिकॉर्डेड है, अभी पता नहीं और कितना स्पीसीज़ होगा वगैरह वगैरह, बट अभी रिकॉर्डेड बस इतना ही है। और अगर बर्ड्स का बात करें तो यहाँ पर ग्रेटर एडजटेंट बर्ड्स नाम का एक बर्ड रहता है, फिरोगिनस पोकार रहता है, ये सब वगैरह ये सब आपका देखने को मिल सकता है। मार्श बैबलर हो गया, ये सब बर्ड्स यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो ये था अपना Dibru Saikhowa National Park के बारे में, Dibru Saikhowa Biosphere Reserve के बारे में। अगर I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, बट मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। सो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, कुछ भी पूछना है बताना है तो कमेंट करो, एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you very much.